तो आप सभी स्टूडेंट्स को बताना चाहता हूँ, इस वक्त जो है छत्तीसगढ़ में cg vyapam में काफ़ी महत्वपूर्ण जो है नई अपडेट्स, नए वैकेंसीज जो है निकल कर आए हैं, जो कि आप ऐसे हर एक स्टूडेंट्स के लिए जो है सबसे ज़्यादा बहुत ही महत्वपूर्ण जो है नोटिफिकेशन है एडमिट कार्ड के संबंध में। जी हाँ, आपको बताना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ व्यापम ने जारी किया है apex bank के विभिन्न पदों पर भर्ती परीक्षा का जो है प्रवेश पत्र, एडमिट कार्ड। इस वीडियो में आप सभी को मैं बताऊंगा कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ मार्क्स जो है कितना होने वाला है, कितने नंबर कितने रैंक वाले स्टूडेंट का जो है सिलेक्शन होगा, एग्ज़ाम जो है कब होगा, कितने क्वेश्चंस को सॉल्व करने पर आपका सिलेक्शन जो है हो पाएगा, कैंडिडेट जो है कितने हैं, इन सभी भर्ती परीक्षा के लिए सभी डिटेल्स इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो आप लोग देख सकते हैं कार्यालय छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल रायपुर cg vyapam के द्वारा बहुत ही महत्वपूर्ण जो है प्रेस विज्ञप्ति जारी किया है, जिसमें आपके apex bank में सहायक प्रबंधक फील्ड ऑफिसर के कार्यालय सहायक, जिसमें आपके सामान्य सहायक समिति प्रबंधक नवीन संवर्ग, कनिष्ठ प्रबंधक टू, कनिष्ठ प्रबंधक संवर्ग, ट्रेजरी विशेषज्ञ, मुख्य लेखापाल, उप प्रबंधक, सहायक प्रबंधक भर्ती परीक्षा 2023 के प्रवेश पत्र जो है जारी करने के संबंध में, जो कि काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए पोस्ट जो है निकाले गए हैं। अगर हम परीक्षा के नाम के बात करें तो इसमें आपके सहायक प्रबंधक, फील्ड ऑफिसर, कार्यालय सहायक, सामान्य सहायक, समिति प्रबंधक, नवीन संवर्ग भर्ती परीक्षा 2023। अगर हम बात करें परीक्षा की डेट के तो आपके 15 अक्टूबर 2023 को एग्ज़ाम्स होगा। परीक्षा का समय की बात करें तो इसका पूर्वाह्न में होगा आपका 10 बजे से लेकर बारह बज के पंद्रह मिनट तक आपका एग्ज़ाम्स होगा। देन उसके बाद आपका कनिष्ठ प्रबंधक टू, कनिष्ठ प्रबंधक संवर्ग, ट्रेजरी विशेषज्ञ, मुख्य लेखापाल, उप प्रबंधक, सहायक प्रबंधक भर्ती परीक्षा 2023। और इसका जो एग्ज़ाम्स होगा आपका जो है अपराह्न में होगा, यानी कि 2 बजे से लेकर जो है चार बज के पंद्रह मिनट तक आपका एग्ज़ाम्स होगा। तो ये सभी भर्ती परीक्षा जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप ऐसे हर एक स्टूडेंट्स के लिए। और परीक्षा केंद्र की अगर हम बात करें तो 31 जिला मुख्यालयों को जो है परीक्षा केंद्र जो है बनाया गया है। तो आप अपना एडमिट कार्ड जो है प्राप्त कर सकते हैं। और cg vyapam के द्वारा काफ़ी महत्वपूर्ण जो है ये नोटिफिकेशन है। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ सिलेबस के बारे में, ताकि आपको और अच्छे से पता चल सके और कितने क्वेश्चंस आपको जो है सॉल्व करना है, ये भी चीज़ें। आओ, आप लोगों ने देखा होगा कि हैंडपम्प टेक्नीशियंस भर्ती परीक्षा का जो है कटअप जो है बहुत ही ज़्यादा कम गया था, जितना आप लोगों ने सोचा था उससे कहीं कम जो है एक्सपेक्टेड कटअप जो है देखने को मिला। तो हर एक साल का जो है कटअप जो होता है वो आपका जो है अलग-अलग होता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इस साल का कट ऑफ इतना गया है तो अगले साल का भी कट ऑफ उतना ही जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
तो आप लोग जो है सिलेबस जो है देख सकते हैं, कनिष्ठ प्रबंधक संवर्ग भर्ती परीक्षा सीधी भर्ती हेतु 2023। जी हाँ, आप लोगों के लिए जो apex bank में ये सभी पोस्ट निकल कर आए हैं। देखिए 100 प्रश्न आपके एग्जाम्स में पूछे जाएंगे, टोटल जो है 100 अंकों के होंगे और परीक्षा के लिए एग्ज़ाम्स के लिए आपको जो है 2 घंटे का समय दिया जाएगा, 2 आवर्स का आपके पास जो है समय होगा। भाग 1 की बात करें तो इसमें आपके जो है छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान, जिसमें आपका छत्तीसगढ़ का इतिहास एवं स्वतंत्रता आंदोलन में छत्तीसगढ़ का योगदान, भूगोल, जलवायु, भौतिक दशाएं, जनगणना, पुरातात्विक एवं पर्यटन केंद्र, साहित्य, नृत्य, कला एवं संस्कृति, जनजातियाँ, विशेष परंपराएं, तीज एवं त्यौहार, अर्थव्यवस्था, वन एवं कृषि, प्रशासनिक ढांचा, स्थानीय शासन एवं पंचायती राज, उद्योग, ऊर्जा, जल एवं खनिज संसाधन, समसामयिकी घटनाएं, छत्तीसगढ़ से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण विषय। तो इन सभी से आपके एग्जाम में प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। तो छत्तीसगढ़ के कंप्लीट जानकारी यदि आप पाना चाहते हैं तो इसके लिए आप जो है कॉम्पिटिशन एकेडमी हरिराम पटेल सर का बुक ले सकते हैं, जिससे कि आपके छत्तीसगढ़ की एग्ज़ाम्स की तैयारी अच्छे से हो पाएगा। छत्तीसगढ़ भर्ती परीक्षा गवर्नमेंट जॉब्स की प्रिपरेशन आप जो है बहुत अच्छे से कर पाएंगे और ये डेफिनेटली है कि आप एग्ज़ाम्स में एक अच्छा खासा नंबर जो है गेन कर पाएंगे। तो आपको छत्तीसगढ़ के लिए कॉम्पिटिशन्स एकेडमी जो बुक मैंने आपको बताया, इन्हीं से आपको जो है प्रिपरेशंस करना है, इन्हीं से आपको जो है स्टडी करना है, ताकि आपके एग्ज़ाम्स बहुत अच्छे से जो है क्वालिफाइड जो है हो पाएगा। इसके साथ जो है हम बात करें छत्तीसगढ़ी भाषा का ज्ञान, जिसमें आपका जनौला हो गया, मुहावरे हो गए, छत्तीसगढ़ी व्याकरण, हाना एवं लोकोक्तियाँ इत्यादि, ये सभी सबसे ज़्यादा आपके जो है इम्पोर्टेंट जो है होने वाला है। तो बस तैयारी पर ही फोकस करना है, मेहनत आपको अच्छे से करना है, क्योंकि जितना ज़्यादा आपका मेहनत होगा, जितना ज़्यादा आपका तैयारी होगा, जितना ज़्यादा आपका प्रिपरेशन होगा, उतना ही ज़्यादा आपके लिए जो है बेस्ट होता, उतना ही ज़्यादा सफलता, देन उतने ही ज़्यादा आपको कामयाबी मिल पाता है। इसलिए कोशिश करते रहना ही सबसे मेन इंपॉर्टेंट है। आपको मेहनत करते रहना है, आपको हार्ड वर्क करते रहना है, क्योंकि कामयाबी का कोई एक पहलू नहीं होता, कोई डेट नहीं होता कि इतने दिन में मिल जाएगा या इतने टाइम में या इतने समय में मिल जाएगा। वहीं भाग 2 की बात करें तो इसमें आपका छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान, जिसमें आपका जो है भारत के इतिहास, इंडियन हिस्ट्री एवं भारत का स्वतंत्रता आंदोलन में, भौतिक, सामाजिक एवं आर्थिक भूगोल, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था, संविधान एवं राज्य व्यवस्था, मौलिक कर्तव्य एवं अधिकार, सूचना का अधिकार, भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति, भारतीय अर्थव्यवस्था, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, दर्शन, कला, साहित्य एवं संस्कृति, समसामयिकी घटना एवं खेल, पर्यावरण, वर्तमान और आर्थिक घटनाक्रम, ये सभी चीज़ें आपके एग्जाम में जो है सामान्य ज्ञान से 20 अंकों के 20 क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। तो इंडियन हिस्ट्री के बारे में यदि आप तैयारी करना चाहते हैं तो इसके लिए आप जो है दिल्ली आईएएस एकेडमी का बुक ले सकते हैं, जिससे कि आपको इंडियन हिस्ट्री के बारे में जो है कंप्लीट जानकारी मिल पाएगा और आप एग्जाम्स में अच्छे से नंबर ला सकते हैं। इसके साथ अगर हम बात करें कॉन्स्टिट्यूशन संविधान के, तो संविधान की तैयारी करने के लिए आप जो है एम लक्ष्मीकांत का बुक ले सकते हैं। यदि आप एम लक्ष्मीकांत के बुक से संविधान की प्रिपरेशंस करेंगे, संविधान की तैयारी करेंगे, तो आपको कॉन्स्टिट्यूशन संविधान के बारे में कंप्लीट डिटेल्स और नॉलेज जो है मिल पाएगा।
इसलिए जितना ज़्यादा हो सके आपको पढ़ाई करना है, जितना ज़्यादा हो सके आपको नॉलेज गेन करना है, क्योंकि नॉलेज बढ़ाने से ही बढ़ता है, नॉलेज शेयर करने से बढ़ता है। वहीं अगर हम बात करें आपके गणित एवं तार्किक योग्यता है मैथ्स से, तो मैथ्स के लिए आप जो है डॉक्टर आर एस अग्रवाल का बुक ले सकते हैं। यदि आप डॉक्टर आर एस अग्रवाल के बुक से मैथ्स की तैयारी करेंगे, मैथ्स के प्रिपरेशंस करेंगे, तो आप जो है मैथ्स में एक अच्छा खासा नंबर जो है ला सकते हैं। इसके साथ जो है रीजनिंग की बात करें, जिसमें आपका तार्किक लॉजिक वाला वस्तुनिष्ठ अंकगणित पूछे जाते हैं, तो रीजनिंग की तैयारी करने के लिए आप जो है अरिहंत का मास्टर रीजनिंग ले सकते हैं, जिससे कि आपके रीजनिंग की तैयारी जो है, रीजनिंग के प्रिपरेशन जो है अच्छे से हो पाएगा और आप रीजनिंग में बहुत अच्छे से नंबर ला पाएंगे। इसके साथ हिंदी भाषा का सामान्य ज्ञान, इससे दस अंकों के दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हिंदी व्याकरण की तैयारी करने के लिए आप जो है दिल्ली आई ए एस एकेडमी का बुक ले सकते हैं, जिससे कि आपकी हिंदी की तैयारी, हिंदी के प्रिपरेशन जो है बहुत अच्छे से हो पाए। इसके साथ अंग्रेजी भाषा का ज्ञान, जिसमें आपके ग्रामर के कंप्लीट नॉलेज पूछे जाते हैं। ग्रामर्स में आपके एग्जाम्स में जो है noun, pronoun, tense, voice, narration, conjunction, prepositions, article, degree, question tag, determination, degree, ये सभी चीज़ें पूछे जाते हैं। तो इंग्लिश की तैयारी करने के लिए आप जो है एसेंशियल इंग्लिश उसमें से दिशा पब्लिकेशन की बुक जो है ले सकते हैं। तो इन सभी से तैयारी कीजिए, आपका एग्ज़ाम जो है अवश्य रूप से क्वालिफाई हो पाएगा। और इसके साथ जो है सहकारिता अधिनियम एवं बैंकिंग संबंधी, इससे एग्ज़ाम में तीस अंकों के प्रश्न आएंगे, कुल टोटल जो है सौ अंकों के। तो अगर हम कट ऑफ के बात करें तो जनरल कैटेगरी वाले अगर आप स्टूडेंट्स हो तो पचहत्तर से अस्सी नंबर वाले स्टूडेंट के इसमें सिलेक्शन होगा। ओबीसी कैटेगरी वाले अगर आप स्टूडेंट हो तो सत्तर से पचहत्तर नंबर वाले स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा। एससी कैटेगरी वाले अगर आप स्टूडेंट हो तो पैंसठ से सत्तर नंबर वाले स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा। और यदि आप एसटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स हो तो साठ से पैंसठ नंबर वाले स्टूडेंट का इसमें सिलेक्शन जो है हो पाएगा। कट ऑफ इतना ही होने वाला है। तो एडमिट कार्ड जारी हो चुका है, पंद्रह अक्टूबर को आपका एग्जाम होगा। आई होप वीडियोस पसंद आए हो। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल नोटिफिकेशन ऑन करके रख लेना एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Thank you so much. मिलते हैं किसी नए वीडियो में।